अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to English literature and linguistics. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है Fairclough three dimensional model in critical discourse analysis. Norman Fairclough एक ब्रिटिश लिंग्विस्ट है और critical discourse analyst है। He was born in 1941 in England. He is one of the major founders of CDA. उसने critical discourse analysis की फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादा काम किया है। उनकी जो मेजर अचीवमेंट है वो उनका 3-Dimensional Model है जो उन्होंने नाइनटीन एटीज़ और अर्ली नाइनटीन नाइन्टीज़ में इंट्रोड्यूस करवाया। It was first introduced in his influential book Language and Power in 1989। उसके बाद ये मॉडल काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया सीडीए की फील्ड के अंदर। एक्चुअली ये मॉडल ये कहता है कि किसी भी लैंग्वेज यूज़ को डिटेक्ट करने के लिए, उसका मीनिंग निकालने के लिए हम उसे 3 डिफरेंट डायमेंशंस से देख सकते हैं। 3 डिफरेंट लेवल्स होते हैं एनालिसिस के, स्टेजेस होती हैं जिनसे एनालाइज कर कर आप उस टेक्स्ट से मीनिंग निकाल सकते हैं। वो स्टेजेस हैं text, discourse practice and socio cultural context. ठीक है, इन तीनों में आप बारी बारी उस लैंग्वेज को रखें और मीनिंग निकालते जाएं। ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है 3-Dimensional Model की that was proposed by Fairclough. तो फर्स्ट डायमेंशन क्या है? टेक्स्ट। फर्स्ट स्टेज है टेक्स्ट। इसमें आप क्या करते हैं, वो कहता है कि जो भी आपके पास टेक्स्ट है ना, आपने सिर्फ उसको एनालाइज करना है। टेक्स्ट एनालिसिस क्या होता है, उसके अंदर आप फ़ॉन्ट साइज़ देखते हो, कलर देखते हो, राइम स्कीम देखते हो। जैसे अगर आपके पास कोई एडवर्टीज़मेंट है, आपने अक्सर देखा होगा कि डिटर्जेंट्स और सोप के जो एड्स होते हैं उनके अंदर यूज़ की जाती हैं अपने ऐड को ज़्यादा अपीलिंग बनाने के लिए। तो इसी तरह जो एड्स वगैरह होते हैं उनका फ़ॉन्ट साइज़ देखोगे आप, उनका कलर देखोगे, राइम देखोगे। तो ये क्या है, टेक्सचुअल एनालिसिस। अगर आपके पास कोई बुक है, आप रीड कर रहे हो, तो उसके आप लिंग्विस्टिक फीचर्स देखोगे। आपके पास कोई भी टेक्स्ट है, उसकी ग्रामर, उसकी वोकेबलरी, किस तरह के वर्ड्स यूज़ हुए हैं, रिटोरिकल डिवाइसेस कौन कौन सी यूज़ हुई हैं, कौन सी लिटरेरी डिवाइसेस यूज़ हुई हैं। सिर्फ आपके पास टेक्स्ट एक ऑब्जेक्ट है और आपने उसी को एनालाइज करना है। इसमें आप उसको, उसका कंटेक्स्ट, इस तरह की चीज़ें कुछ भी नहीं देखोगे। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेज में आपने सिर्फ टेक्स्ट को देखना है। ओके, टेक्सचुअल एनालिसिस के बाद नेक्स्ट स्टेज है डिस्कोर्स प्रैक्टिस। इसमें हम बेसिकली देखते हैं कि डिस्कोर्स प्रोड्यूसर कौन है और डिस्कोर्स कंज्यूमर कौन है। डिस्कोर्स प्रोड्यूसर वो पर्सन होगा जो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है और डिस्कोर्स कंज्यूमर वो होंगे जो उस इन्फॉर्मेशन को कंज्यूम कर रहे हैं, उसकी बात को सुन रहे हैं। जैसे अगर एक पॉलिटिशियन स्पीच दे रहा है तो वो जो उसकी, वो जो स्पीच है वो डिस्कोर्स है, जो वो पॉलिटिशियन है वो डिस्कोर्स प्रोड्यूसर है और ऑडियंस या उसके लिसनर जिनसे वो बात कर रहा है वो डिस्कोर्स कंज्यूमर्स हैं। अगर आप एक नावल रीड कर रहे हैं तो उसमें आपका वो नावल एक डिस्कोर्स है, आपके पास टेक्स्ट है जो जिसने वो नावल लिखा वो राइटर अब डिस्कोर्स प्रोड्यूसर है और आप उसके रीडर्स जो नावल रीड कर रहे हैं वो डिस्कोर्स कंज्यूमर्स हैं। तो इस पर्टिकुलर डायमेंशन के अंदर आप देखेंगे कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जो डिस्कोर्स के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनकी सोशल पोजीशंस क्या हैं, उनकी आइडियोलॉजीज़ क्या हैं, उनके नॉर्म्स क्या हैं, उनके सोशल रोल्स क्या हैं। जो डिस्कोर्स प्रोड्यूसर है और डिस्कोर्स कंज्यूमर है उनका आपस में रिलेशनशिप क्या है, ठीक है, और उनकी उस पर्टिकुलर सोसाइटी के अंदर पोजीशन क्या है और उनका माइंडसेट क्या है, उनकी आइडियोलॉजीज़ क्या हैं। जो डिस्कोर्स प्रोड्यूसर है वो किस तरह की लैंग्वेज यूज़ कर रहा है, किस तरह की वोकेबलरी यूज़ कर रहा है, किस तरह की टोन यूज़ कर रहा है अपने जो लिसनर्स हैं उनको अपनी बात पर कन्विंस करने के लिए। नेक्स्ट है सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट। अब इसके अंदर आप ब्रॉडर लेवल पर चीज़ों को देखते हैं, ब्रॉडर कंटेक्स्ट इंक्लूड करते हैं किसी भी लैंग्वेज के एनालिसिस के अंदर। इसके अंदर आप उसका सोशल कल्चरल कॉन्टेक्स्ट देखते हैं जहाँ पर डिस्कोर्स प्रोड्यूस हुआ, पावर रिलेशनशिप्स देखते हैं, सोशल स्ट्रक्चर्स देखते हैं, कल्चरल आइडियोलॉजीज़ देखते हैं, हिस्टोरिकल फैक्टर्स देखते हैं। तो ये सब चीज़ें इंक्लूड करके मीनिंग को इंटरप्रेट किया जाता है। अब इसकी Example देखें, ये नॉवल है Animal Farm by George Orwell, जिसका ये एक पैसेज है। Comrades, you do not imagine, I hope, that we pigs are doing this in a spirit of selfishness and privilege. Many of us actually dislike milk and apples. I dislike them myself. Our sole object in taking these things is to preserve our health. Milk and apples, this has been proved by science, comrades, contains substances absolutely necessary to the well-being of a pig. We pigs are brain workers. The whole management and organization of this farm depends on us. Day and night we are watching over your welfare. It is your it is for your sake that we drink that milk and eat those apples. अब फर्स्ट डायमेंशन क्या कहती है कि आपने सिर्फ टेक्स्ट को एनालाइज करना है। अब बाकी सारी चीज़ों को देखते हैं, छोड़ दें, सिर्फ इसके अंदर जो लिंग्विस्टिक फीचर्स यूज़ हुए हैं, जो वोकेबलरी यूज़ हुई है उसको देखें। अगर यहाँ पर कोई ऐड होता तो हम उसका फॉन्ट साइज़ देखते कि फॉन्ट स्टाइल कौन सा यूज़ हुआ है, कलर्स किस तरह के यूज़ हुए हैं। लेकिन अभी हमारे पास सिर्फ एक पैराग्राफ है ना, तो इसके हम वोकेबलरी देखते हैं। देखिए, सबसे पहले उसने वर्ड यूज़ किया कॉमरेड्स, साथियों। तो अब ये क्या है कि वो ना उनके साथ एक अपनी यूनिटी शो करना चाह रहा है। आपने अक्सर पॉलिटिकल स्पीचेस देखी होंगी। अब यहाँ पर ना ये रिटोरिकल टेक्निक यूज़ हुई है। अक्सर पॉलिटिकल स्पीच के अंदर इस तरह के वर्ड यूज़ किए जाते हैं, अब बहनों और भाइयों, तो वो किस लिए होते हैं कि सिर्फ एक यूनिटी शो करवाने के लिए। अब यहाँ पर वो ये दिखाना चाह रहा है कि हम हम बिल्कुल आप लोगों में से ही हैं, ठीक है, आप हमारे आप हमारे अपने हो। तो ये यूनिटी शो करने के लिए उसने ये वर्ड यूज़ किया है। You do not imagine, I hope that we pigs are doing this in a spirit of selfishness and privilege. अब इसके अंदर आप वो वोकेबलरी देखें, Many of us actually dislike milk and apples. वो बोल रहा है कि हमें तो एप्पल्स और मिल्क पसंद ही नहीं है, हम इन्हें डिसलाइक करते हैं, ठीक है। ओवर सोल ऑब्जेक्ट, हमारा पर्पस क्या है। अब यहाँ पर इस पूरे पैसेज के अंदर ना परसुएसिव टेक्निक यूज़ हुई है, मीन्स कि वो अपनी बात के लिए उनको कन्विंस करना चाह रहा है, उसी हिसाब से उसने वोकेबलरी यूज़ किया है कि उन पर एहसान भी जता रहा है कि हमने, हमारा जो पर्पस है वो सिर्फ आपका, आपका ध्यान रखना है, ठीक है, हम सिर्फ आपके वेलफेयर के बारे में सोचते हैं, हर टाइम आपके बारे में परेशान रहते हैं, और बीच में वो अपना फ़ायदा निकाल रहा है, उनको कन्विंस कर रहा है उस बात के लिए कि इन रिसोर्सेज पे ना सिर्फ उनका राइट है। It is proved by science, कि ये साइंस कह रही है, ये हम नहीं कह रहे, हम कोई अपना फ़ायदा नहीं देख रहे इसके लिए, इसके अंदर। Necessary to the wellbeing of a pig, कि साइंस कहती है कि भाई पिग्स की जो हेल्थ है उसके लिए ये एप्पल्स और मिल्क बड़े नेसेसरी हैं। वो पिग्स आर ब्रेन वर्कर्स, अपना जो स्पेशल ट्रीटमेंट है उसे लेजिटिमाइज़ करने के लिए वो किस तरह की वोकेबलरी यूज़ कर रहा है कि this management, this system, organisation is all depend on us, तो we have to be powerful and healthy. Day and night we are watching over your welfare, we are working for your welfare welfare. इस तरह वो उनसे सिंपथी गेन कर रहा है। It is for your sake, कि वो हमारे अपने सेक के लिए नहीं है, ये सब कुछ आप लोगों के लिए हम कर रहे हैं। तो इस तरह क्या बोलते हैं ना, अगले की बोलती बंद कर देना, तो यहाँ पर वो बिल्कुल यही टेक्निक यूज़ कर रहे हैं। तो this vocabulary serves to justify their privileged consumption for these resources such as milk and apples. This use of persuasive techniques such as claiming to act in the animal's best interest and appealing to the authority of science aims to legitimize their special treatment. तो ये तो हो गया टेक्सचुअल एनालिसिस। हमने इसमें सिर्फ टेक्स्ट को एनालाइज किया, लिंग्विस्टिक फीचर्स देखे, वोकेबलरी देखी, और हमने इसके अंदर किसी चीज़ को नहीं देखा, ठीक है। तो यही उसका जो Fairclough का फर्स्ट डायमेंशन है वो कहती है कि आप, आपके पास सिर्फ टेक्स्ट ऑब्जेक्ट है, उसी को आपने एनालाइज करना है। टेक्सचुअल एनालिसिस हो गया। सेकंड स्टेज के ऊपर वो कहता है कि आपने डिस्कोर्स, डिस्कोर्स प्रैक्टिस के अंदर आपने देखना है कि डिस्कोर्स प्रोड्यूसर कौन है, डिस्कोर्स कंज्यूमर कौन है। ओके, अब इसका डिस्कोर्स, हमें डिस्कोर्स प्रोड्यूसर की टेक्निक पता चल रही है, उसका सोशल रोल क्या है कि वो पावर, अपनी पावर इम्पोज कर रहा है बाकी सबके ऊपर। अपनी वोकेबलरी से वो ये शो करना चाह रहे हैं कि हम कितने नेसेसरी हैं इस फॉर्म के लिए, और ये कि तुम सब जो उनसे हो वो हम पर डिपेंडेंट हो और हमारी प्रेजेंस इस फॉर्म के अंदर ज़रूरी है इसके सिस्टम को चलाने के लिए। तो इस, इसके अंदर हम यही देखते हैं ना कि जो डिस्कोर्स प्रोड्यूसर है वो किस तरह से दूसरों के माइंडसेट को कंट्रोल कर रहा है, वो किस तरह से लैंग्वेज को प्रोड्यूस कर रहा है और दूसरे उसकी बात को किस तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं। तो वो क्या है कि वो अपना एक पावर रिलेशनशिप डेवलप कर रहे हैं। पिग्स लेड बाय नेपोलियन ये try to establish themselves as a ruling class, वो खुद को रूलिंग क्लास दिखा रहे हैं और वो मैनिपुलेटिव डिस्कोर्स यूज़ कर रहे हैं, लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं अपनी अथॉरिटी को मेंटेन रखने के लिए।
They claimed dedication to the animals welfare as justification for their privileged position. वो बोल रहा है कि हमें प्रिविलेज्ड पोजीशन मिलनी चाहिए, इंपॉर्टेंस मिलनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हम लोग आपके वेलफेयर के बारे में हर टाइम सोचते रहते हैं। तो क्या कर रहा है, he trying to convince that they are superior, controlling their minds and actions and show that they are inferior. Alright, अब थर्ड डायमेंशन के अंदर हम ज़रा ब्रॉडर लेवल पर चीज़ों को देखते हैं। अब ये जो नॉवल है एक्चुअली ये एलिग्रिकल नॉवल है जो कि जॉर्ज ऑरवेल ने लिखा था रशियन रेवोल्यूशन को क्रिटिसाइज़ करने के लिए। इसको अगर आप इसके हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट में रखें, मींस रशियन रेवोल्यूशन के टाइम पीरियड में इसको सेट करें, फिर आपको पता चलेगा कि ये नॉवल या ये पर्टिकुलर पैसेज एक्चुअली सटायर कर रहा है रशियन रेवोल्यूशन में जो टोटलिटेरियन गवर्नमेंट थी, जो एब्सोल्यूट गवर्नमेंट थी, वो किस तरीके से लोगों को मैनिपुलेट कर रही थी। अब अपना जो अपना राज था, उनका कोई लॉ नहीं था, कोई ऑर्डर नहीं था, वो करप्ट सोसाइटी थी और करप्ट गवर्नमेंट थी जो लोगों को मैनिपुलेट करती थी, एक्सप्लॉइट करती थी अपने फ़ायदे के लिए, ठीक है। उस टाइम के जो करप्ट पॉलिटिशियंस थे उनकी पॉलिटिकल स्पीचेस के अंदर भी इसी तरह की रिटोरिकल टेक्निक्स यूज़ की जाती थी प्रोपागेंडा के लिए। वो भी अपनी जो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है या जो वो करप्शन वो करते थे उसको जस्टिफाई करने के लिए वो भी इसी तरह की बातें करते थे, इसी तरह के वर्ड्स यूज़ करते थे और अपनी पावर को कंसोलिडेट करते थे। पिग्स का जो डिस्कोर्स है, उनकी जो वो लैंग्वेज है वो रिप्रेजेंट करती है कि किस तरह जो लोग अथॉरिटी में होते हैं, जो लोग पावर में होते हैं, वो किस तरीके से अपनी लैंग्वेज यूज़ करते हैं दूसरों के इन्फीरियर क्लास का, वर्किंग क्लास का माइंडसेट कंट्रोल करने के लिए और उनको कन्विंस करने के लिए, उनको डिसीव करने के लिए एक्चुअली। तो अब इस तरीके से आपको एनालाइज हुआ कि सिर्फ एक पैसेज आपको किस हद तक डीपर मीनिंग प्रोवाइड कर सकता है। एक पैसेज था, जब आपने उसको थ्री डिफरेंट डायमेंशंस में रखा, सबसे पहले आपने उसका टेक्स्ट एनालाइज किया, फिर आपने उसका डिस्कोर्स प्रैक्टिस डायमेंशन में रखा, उसके बाद आपने उसको सोशल कल्चरल कंटेक्स्ट में रखा, तो उसने आपको कैसा डीपर मीनिंग दिया डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखने के बाद आपको पता चला कि context, social role, social factors, cultural, historical factors किस तरह मीनिंग में कंट्रीब्यूट करते हैं और इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप मीनिंग को बेटर वे में इंटरप्रेट कर सकते हैं। और सीडीए का पर्पस भी तो यही होता है कि टेक्स्ट में से इस तरह की सोशल इनइक्वलिटीज़ को डिटेक्ट करना, सोशल इश्यूज़ को निकालना, अनकवर करना, रेजिस्ट करना। सो आई होप कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, आपको बातों की समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो, कोई एम्बिग्यूटी हो तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, कोई इससे रेलिवेंट क्वेश्चन हो तो कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।